अगर आप भी अपने जड़ती वे बालों की समस्या से काफी परिसान है आपके एसके आप बिल्कुल खाली-खाली हो चुके हैं हेयर फॉल ज्यादा होता है बाल सफेद हो रहे हैं या बालों से जोड़ी कोई भी समस्या है तो इन समस्याओं को दूर करने के लिए इस वीडि होने से बचाने के लिए बहुत ही फादेमंद होता है राम-बाड कुश का मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी बालों से जो रही समस्याओं को दूर करने में काफी घल्प करता है क्योंकि इस वीडियो में आपको घरेलून उसका बताने वाली जो हैयर रेमीडी बनाने वाली हो फ्रेंड्स औह बहुत एफीक्टिव होता है क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको प्याज की रष से और हेर का डिमेडी बना ना बताऊँ फेंड्स प्याज की रश्रू है वो हमारे के ऐंब काफी फाया कंद होता है लेकिन F Fisher आज के रसमें दो ऐसे और चीज को मिलाओंगी जिसको प्रयोग करने से फ्रेंट्स यह रेमेडी है और भी ज्यादा इफेक्टिव बन जाती है और इसके यूज करने से 100% आपको फैदा मिलेगा फ्रेंट्स आपके गंजे सीर पे बाल उगने लगेंगे सफेद बालों की समस है कि अगर आपको वीडियो थोड़ी वी हल्फुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिगा फ्रेंड्स और हमारे चैनल पर नया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइजन को प्रेस करके जरूर किलिक कर लिजेगा ताकि हमारे आने वाले व इस तरीके से छिलका निकाल के अच्छे से साफ करके आपको टुक्रे-टुक्रे में कट कर लेना है जैसे कि मैंने कट किया हुआ है बिल्कुली क्लिंग कर लेना है पहले ही प्याज को क्योंकि आपको हेर में लगाना है तो साफ होना शाहिए और इसे हम फ्रेंड्स कूटें तो इसका प्याज का रस नहीं निकल पाएगा प्याज का पल्प को लेना और इजली जो है रस निकल जाताहे प्याज में काफी अच्छे होते हैं प्याज में बीतामी सी, बी्टामी बी सीक्स, मैगनिसियम, जींख, कैलसियम, सॉडियम और पोटाइसियम पाया जाते हैं जो की हमारे hai Νव को तेजी से हाईर गूर्थ करते हैं बालों की जड़ों को मजबूत बनाते हैं और सबसे बड़ी बात प्रेंट की प्याज के रस मेंinofer होता है जो कि आपकी पोर्स को पोसन देता है और उन्हें दोबारा से एक्टिफ करने में मदद करता है और फ्रेंड सलफर जो है बालो को पतला तूटने से भी रुपता है तो फ्रेंड प्यारज के रस्में मौजूड एंटी ओक्षिडेन्ट को आपके बालो को सप्केद होने से भी बचाते हैं आपके बालो और सकल्प को आपकी emp च तलेने में काफी हेल्प करते हैं प्रेंट्स क्योंकि जो सलफर है आपके स्केल्प के ब्लर सलफुलेशन में सुधार राता है जिसे नए बाल को जड़ से मजबूत बनाने में और नए बालों को उगाने में काफी है तो इस तरीके से आपको प्याज कर रेडी कर लेना है तो जैसे कि मैंने यहां पर प्याज क काफी खराब होता है बहुत लोगों को इसका एसमेल बर्दास नहीं हो पाता है तो अगर आप इसमें निम्बू का राश डाल देंगे तो इसका एसमेल जो है कम हो जाएगा और यह जो रेवेडी एफेक्टिव ही बन जाएगा क्योंकि साटी के सीड होता है निम्बू में जो कि दूर करता है तो यह भी अपकी बालों के लिए काफी फैदेमंद होता है निम्बू के अप्चा है तो एक निम्बू यूज कर सकते हैं लेकिन मैंने coconut air झो के हमारे बालों को काला करने के लिए और बालों को नरीष करने के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है नारील का दिल तो यहां पे आपको एक चमस नारील का दिल यूज़ करنا है अगर मेया चाहर तो आप और इसी टाप से बढ़ा सकते हैं तो यहां पर मैंने अपने हेर के कॉर्डिंग एक चमच यहां पर कोकोनटायल उच किया इन तीनों चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है अब जो रेमेडिये फ्रेंट्स बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव बन चुकी है क्योंकि हमने इस लगाना कैसे है इसके लिए आपको एक कॉटें के जूरूई होती है कॉटें बॉल उसको लेना है और इस रेमेडिये में डीप करना है और इससे आपको अपने चारों तरफ अच्छे तरीके से लगा लेना है बालों की जड़ों में लगाना है और बच्चे वे पार्ट को अबम आपको ऑपने बालों की लगाना है जिससे आपको डो मुहें बालों की समस्या में जो भी कhतम हो जाएगी इस रेमेड को लगाने कब आपको तीस मिनटे तक आपको इस में पर अग्zet एकल के सकते हैं अगर आप तो कर सकते हैं अधर्वाइज आप एक बार भी यूज करेंगे तो काफी फैदा मिलेगा आपको क्योंकि बहुत इफेक्टिव रेमेडी है आपके बालों से जूड़ी समस्चाओं को दूर करने में बाल जड़ने की समस्चा को दूर करने में सफेर बालों को काला बनाता है और गंजापन की समस्चा को दूर करने में रामबान इलाज मना जाबता है तो आप इस रेमेडी को जरू ट्राइक कीजिएगा प्रेंट्स आपको हंडेट परसेंट फैदा मिलेगा आप इससे लगाएंगे तो आपको खुद ही इसका एहसास होगा और आपको काफी बेनिफिट्स मिलेंगे तो आपको हमारी वीडियो काफी हलफुल लगी होगी तो फ्लीज प्रेंट्स वीडियो थोड़ी भी हलफुल लगी हो तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा जारा सेर कीजिएगा और ऐसे और भी अच्छी अच्छी होम रेमेंट्री और इंफरमेंट्री वीडिय कर लिजेगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है और इससे लेटेड आपको कोई भी कोश्चन पुछना है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं आपके कमेंट का रिपाई जरू करूँगी साथ ही आप हमें नीचे सजे क्रव में आपके कर दो ए incarnation सब्सक्राइपों कर दो ए घर जरूड़ा वारा है तो हमेल जरू कोशना कर दो भाबी